लोगों की जो एक सबसे बड़ी समस्या है वो है दाखिल खारिज कराना। यानी एक लोगों की सबसे बड़ी समस्या आप कह सकते हैं कि अपने जमीन का, अगर उनके पास कोई भी जमीन है तो उस जमीन का वो दाखिल खारिज करवाते हैं तो उसमें समस्या उत्पन्न हो जाता है। अब समस्या ये होता है कि किसी कारणवश दाखिल खारिज को जो है वो रिजेक्ट भी कर दिया जाता है, तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। आज हम आपको राजस्व न्यायालय के बारे में पहले बताएंगे और उसके बाद जो है यानी इसमें क्या प्रक्रिया होता है वो भी बात करेंगे। लेकिन अगर आपके पास ज़मीन है, ज़मीन का खतियान है, या आपके पास ऐसा कोई ज़मीन है जिसका ज़मीन का रजिस्ट्री है, लेकिन आपने अगर उसका जो दाखिल खारिज है, है ना, वो आपने नहीं कराया है, तो आपको क्या करना चाहिए। ये दाखिल खारिज जो प्रक्रिया है ना, ये हो जाए इस है तो इसको समझने का प्रयास करेंगे। देखें, सबसे बड़ी बात है कि जो अगर कोई ज़मीन खतियानी ज़मीन है और कोई ज़मीन अगर रजिस्ट्री है, ठीक है, तो बहुत लोगों का क्या हुआ कि खतियान का भी प्रॉपर्टी है, लेकिन बहुत दिन से उसका जो है दाखिल खारिज नहीं हुआ, बहुत दिन से उसका म्यूटेशन नहीं हुआ और वो रेवेन्यू जो है सरकार को नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि राजस्व जो यानी एक तरह से है, यानी revenue court जो है, तो आप उस कोर्ट में किस प्रकार का विवाद जाता होगा, समझने वाली बात है। हम जो है रेवेन्यू सरकार को देते हैं, सरकार को टैक्स देते हैं और रेवेन्यू सरकार के द्वारा जो है वो कलेक्ट किया जाता है, राजस्व आप बोल सकते हैं, वो कलेक्ट किया जाता है। मतलब अगर आपके पास ज़मीन है तो आप एक उसका शुल्क देते हैं और वह शुल्क जो है वो वार्षिक जो है होता है। साल में सरकार को आप जो है अपने अपने ज़मीन का, अपने ज़मीन जो है यहाँ पर का, आपके पास अगर मकान है तो मकान का आप क्या करते हैं, टैक्स देते हैं। अब वो टैक्स जो डिपेंड करता है वो राज्य सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। अब हर राज्य सरकार के अलग अलग नियम हो सकते हैं। कोई राज्य सरकार का शुल्क जो है वो कम होता है और किसी का जो है वो अधिक होता है, तो वो डिपेंड करता है कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं। तो सभी राज्य में लगभग जो अब कोई राज्य सरकार ऐसा जो है एक तरह से नियम और कानून लेकर आए कि आपको जो ज़मीन है उसका जो है आपको रेवेन्यू वो नहीं देना पड़ेगा, या ऐसा कंडीशन लाए कि किसी के पास ज़मीन जो है अगर इतने जो है कम ज़मीन है तो उसके लिए कुछ कंडीशन अगर ये लगा दिया जाए तो उसको रेवेन्यू जमा नहीं करना पड़ेगा। तो ये सभी तरह के जो एक तरह से नियम कानून है, नियम कानून है वो राज्य सरकार के ऊपर डिपेंड करते हैं। लेकिन अगर इस तरह का समस्या में अगर विवाद उत्पन्न होता है, है ना, यानी रेवेन्यू देने में, लेने में, गलत तरीके से लेने में, गलत तरीके से देने में, रेवेन्यू देने वाला जो रसीद तैयार होता है, जो स्लिप तैयार होता है, उसमें जो ज़मीन का प्लॉट नंबर चढ़ा है, ठीक है, वो सही नहीं चढ़ा है, या रेवेन्यू देने के लिए जो रसीद कटता है, आप रसीद कटाते हैं, रेवेन्यू देने जाते हैं तो तो उसमें ज़मीन का आपका प्लॉट का नंबर जो है वो चढ़ा होता है, लेकिन आपका ज़मीन का जो रसीद कोई और कटा लिया, तो ये समस्या हो गया एक तरह से। इससे संबंधित समस्या को कौन सुनेगा? कोई तो सुनने वाला होना चाहिए। तो उसी लिए बनाया गया राजस्व न्यायालय, revenue court है। और राजस्व न्यायालय जो है, यानी उसमें अगर बात है, कमिश्नर्स कोर्ट है, कलेक्टर्स कोर्ट है और तहसीलदार कोर्ट है। राज्य में, हर राज्य में जो है, आप जिस भी राज्य से बिलोंग करते होंगे, ठीक है, तो हर राज्य में जो नियम है वो सरकार के द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है। मतलब आपका जो नियम कानून होगा रेवेन्यू से संबंधित, वो सुधार का हो या किसी प्रकार का विवाद का हो या कि, किसी प्रकार का जो है वो या फर्जीवाड़ा का हो, जो भी अगर समस्या होगा, सुधार विवाद या फर्जीवाड़ा हुआ है, तो सभी समस्या के लिए राज्य में, हर एक राज्य में अलग अलग जो है तरीका हो सकता है। लेकिन आप समझ सकते हैं कि मामला क्या हो सकता है। मामला वही होगा रेवेन्यू से संबंधित, कोई गलत तरीके से टैक्स दे रहा है, किसी का जमीन का रसीद जो है वो गलत तरीके से कटा लिया है, जमीन जो है रसीद में सुधार कराना है, रसीद नहीं कट रहा है, म्यूटेशन नहीं हो रहा है, दाखिल खारिज नहीं हो रहा है, जमीन का मालिक है व्यक्ति और उसका दाखिल खारिज नहीं हो रहा है, तो ये तमाम समस्या को लेकर आप revenue court जा सकते हैं, आप किसी राज्य में बिलो, से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब है कि जो अधिकारी होते हैं, अगर अंचल जो है आपके जो क्षेत्र है, है ना, स्मॉल एरिया में, तो वहाँ पर भी जो राजस्व के अधिकारी होते हैं, अनुमंडल है अगर, है ना, तो अनुमंडल स्तर के अधिकारी होते हैं, जिला है तो जिला लेवल के लेवल के जो है वो अधिकारी होते हैं। तो सभी के पास आप अपना समस्या को लेकर जो है आप जा सकते हैं, ठीक है। छोटा मामला है, लग रहा है कि अंचल से सारा कार्य हो जाएगा, अंचल से सारा कार्य हो जाएगा। आपने म्यूटेशन जो है, आपने जमीन का म्यूटेशन कराने के लिए कहाँ अप्लाई किया है ना, तो आपने जो अप्लाई किया, आपने जो आपका जो अंचल में जो राजस्व का कार्यालय है, अंचल में अंचल क्षेत्र जो है वहां पर आपका जो राजस्व का कार्यालय है, आपने वहां म्यूटेशन के लिए, दाखिल खारिज के लिए आपने अप्लाई किया, लेकिन आप अप्लाई किए तो क्या हो गया, रिजेक्ट कर दिया गया, तो क्या करेंगे? अब रिजेक्ट करेंगे तो आप जाएंगे ना कोर्ट जाएंगे, आप कलेक्टर के पास जाएंगे, है ना। तो अगर अनुमंडल स्तर के बहुत जगह मान लेते हैं जो है डीसीएलआर बहुत राज्य में जो है, है ना, नाम दे दिया गया है, तो आप जो है उनके पास जो है रिजेक्ट हो गया तो आप केस फाइल कर सकते हैं, म्यूटेशन अपील केस कर सकते हैं, आप जो है जिला के कलेक्टर के पास जा सकते हैं। तो ये जो राजस्व न्यायालय है, आप इस समस्या को लेकर जो है आप वहां जाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि मान लेते हैं ठीक है, एक तो ये हो गया कि आपका जो दाखिल खारिज है वो रिजेक्ट हो गया। अब लेकिन समस्या ये उठता है कि मान लेते हैं कि आपका गलत तरीके से कोई म्यूटेशन करा लिया है ना, या आपका भाई का जो है म्यूटेशन हो गया, आपका नहीं हुआ, आप क्या करेंगे? या आपका भाई जो है वो गलत तरीके से करा लिया सारा प्रक्रिया, तो आप जो है जिला के कलेक्टर के पास जो है आप जाके केस म्यूटेशन को जो है एक तरह से फिर से चेक करने के लिए आप केस फाइल कर सकते हैं। तो इसलिए revenue court जो होते हैं ना, वो लोकल लॉ पर काम करते हैं, ये आप समझ लें। तो वो सरकार के द्वारा जो नियम कानून होते हैं उस पर वो काम करते हैं। तो revenue court deal with case of land revenue, मतलब उनका जो काम होता है ना, बस जो वो केस डील करते हैं वो लैंड रेवेन्यू का करते हैं कोई भी स्टेट में। अब ये जो एक तरह से है ना, आप सब आ, अगर ऐसे कहें कि ये एक ऐसा कोर्ट हो गया जो काम क्या करता है, लगान वसूलने का काम करता है, है ना। ये डिपार्टमेंट एक ऐसा डिपार्टमेंट हो गया जो लोगों से, जो जिनके पास संपत्ति है उनसे लगान जो है यहाँ पर लेना, आप ये ऐसा भी बोल सकते हैं कि माल गुजारी, है ना, माल गुजारी लेने का जो है काम करना। तो ये तमाम प्रक्रिया, दाखिल खारिज में सुधार हो गया, म्यूटेशन नहीं हो रहा है, ऐसा समझ, फर्जी माल गुजारी का अगर मान लेते हैं कोई उसका कागज बनवा लिया है, तो इन सब पर जो कार्रवाई है वो किया जाएगा। Revenue Court में देखें, revenue Court के जो अधिकारी हैं वहां पर जो मजिस्ट्रेट है, अगर उनका एक प्रकार का आदेश होता है ना तो उनको बहुत सारे पावर है। वो अगर अपना एक बार डिसीजन दे दिए तो दोबारा उसको रिव्यू करने का भी उनके पास पावर है, है ना। उसको वो जांच करेंगे कि अगर जो किसी तरह से किसी प्रकार का अगर समस्या हुआ है तो हर तथ्य को देखने के बाद, अब मान लेते हैं किसी का जमीन है, उसके पास जमीन है, जमीन कब्जा में है, उनकी जमीन है, लेकिन उसका म्यूटेशन नहीं हो रहा, तो कारण तो कुछ होगा, म्यूटेशन नहीं हो रहा। या कोई व्यक्ति जमीन खरीद लिया है लेकिन उसका म्यूटेशन नहीं हो रहा, अब म्यूटेशन नहीं होने का कारण वो भी जो है एक तरह से उसके परिवार के सदस्य जो है जाके उसको रिजेक्ट करवा दे रहा है, जबकि वो व्यक्ति अपने जगह पर सही है, विक्रेता अपने जगह पर सही है, खरीदने वाला अपने जगह पर सही है, फिर भी उसको रिजेक्ट करा दिया जाता। तो ये तमाम जो समस्या है ना, तो ये समस्या को लेकर आप जो है राजस्व न्यायालय में जा सकते हैं, अपना समस्या रख सकते हैं। हम आपको एक बता दें आगे, लेकिन ये हम आपको आगे कभी डिटेल से भी बताएंगे, लेकिन जो केंद्रीय यहाँ पर है, है ना, केंद्रीय राजस्व जो है यहाँ पर राजस्व अधिनियम भी है, है ना। अब इसमें क्या सब है, ये उन्नीस में जो है इस है आया था, और इसको आप जैसे बोल सकते हैं सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको डिटेल से बताएंगे आखिर ये केंद्रीय राजस्व अधिनियम क्या है, उसके क्या नियम है, इसके क्या नियम कानून है और इसका जो है क्या पावर है। लेकिन अभी जो वर्तमान में अगर आपका इस प्रकार का समस्या है तो आप उस समस्या को अगर समझ रहे हैं तो आप ये भी समझ गए होंगे कि आपको करना क्या चाहिए। समस्या ये होगा कि आपका म्यूटेशन नहीं हुआ, म्यूटेशन गड़बड़ी है, तो आप कलेक्टर के पास जा सकते हैं, राजस्व न्यायालय आप अपने जिला में जाइए, पता कीजिए कि राजस्व न्यायालय कहाँ है। नहीं जान रहे तो किन्हीं से पूछिए कि revenue court कहाँ है और वहां आप अपना केस फाइल कीजिए। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।